Hi everyone, आज मैं आप सबके साथ, पोर्ट़ बतन्स बनाने के एक करी के यह शेयर करने बाली हूँ साथ ये भी बताओंगी कि कौन सा तरी का बैस्ट है पोर्टले बतन्स बनाने के लिए आपके पास जितना फैबरिक एवेलेबल है या फिर आपको पोटले बटन का साइज कितना बड़ा या छोटा रखना है उसके अकोर्डिंग ही आप धाई इंच, पोने तीन इंच या तीन इंच के स्क्वार पीस कट कर ले अगर कपड़ा कम नहीं है तो तीन इंच लेना चाहिए मार्जन लेकर चलना ही सही रहता है मेरे पास यह फैब्रिक है तो मैं इसमें से पोटले बटन बनाऊंगी आयरन की हैल्प से बहुत सारे पीस एक साथ ही कट करके दिखा देती हूँ इस तरीके से आपका टाइम वेश् कि इस फैब्रिक को इस परकार बीच में से फोल्ड कर ले फिर इस परकार फिर बीच में से इस परकार अब कि टाइट प्रेस लगा ले दोनों साइड से नाप लेते हैं इधर तीन इंच है इधर पोने तीन इंच है तो इसे थोड़ा सा इस परकार कम कर लेते हैं आप इसको कम ने भी करें तब भी पोटले बटन बनाने में कोई फरक नहीं पड़ता है लेकिन मैं कट कर देती है इसक परका देखें जो क्रीज का निशान है इस पर से अलग अलग कर लें यह जुड़ा हुआ है इसे भी अलग कर लें यहां पर मैं च्छा तरीके से पोटले बटन त्यार करकर बताने वाली हूँ जिस तरीके में कोई नेगेटिव पॉइंट बता दूंगी नमबर न देखें जैसे आपके पास यह बचावा फैबरिक है तो आप इसको किसी भी सेप में कट कर लें लेकिन आपके यह है बराबर होने चाहिए यह नहीं कि कोई बड़ा या कोई छोटा देखें जैसे मैंने इस सेप में कट कर लिये हैं आप इसको आप इस परकार रखें और इसको गोलाई में इस परकार फोल्ड कर दें एक पीस ले इसके अंदर इस परकार रख दे अच्छी तरह से गोल सेप कर दे इसे कलर का धागा यूज करेंगे इसको डबल कर लेते हैं देखें और टाइट लपेट देते हैं दो बार पक्का भी कर देते हैं एक्स्रा धागा और फैब्रिक कट कर दे देखें इस तरीके से ऐसा पोटली बटन बन गया है सबी पीसिज देके बराबर है तो हमारे पोटली बटन बराबर ही बनेंगे अब आपको दूसरा तरीका बता रही हूँ जैसे यह हैं आपको इनकी कतरन करनी है लेकिन आपको 81 कतरन नहीं करनी है अगर आप 81 कतरन कर लेंगे तो साइज बड़ा छोटा हो सकता है पहले आप एक पीस की कतरन कर ले इस परकार फोल्ड कर ले कई बाल देखे एक पीस लीजिए और उसके अंदर इस परकार रख दीज़ा इस परकार गोलाई में सेप दे देंगे और दागा लपेट देंगे इसमें भी गाट लगा देते हैं दो बार देखें यह दूसरे तरीके से बन गया बटन अब मैं आपको तीसरे तरीके से बता रहे हूँ करते हैं लेकिन में थर्मकोल क्या यूज से बने हूँ। यहां पर उपर आप जब भी प्रेज लगाएंगे तो वहां पिचक जाते हैं इस परकार इसलिए थर्मकोल की गोलियों का बनाने के लिए नहीं करना चाहिए एक कि नंबर फोर वह सें आपको जिस आइज के भी बनाने हैं बढ़े या चोटे ले ले उसको नदर के अंदर रखर इस फरकार के funktion और इसी परकार अच्छी परकार से लपेट दे देखें ऐसा पोटली बटन बने चुका है लेकिन मोती से जो हम पोटली बटन त्यार करते हैं उन्हें सिंगल बूट से ही लगाना पड़ता है वरना ज्यादा फिनिसिंग नहीं आती है अब मैं आपको लास्ट में दो बैश तरीके बताने वाली हूं देखें यह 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 जोट बत्ती का रेडिमेट पैकट है इसमें से आप बत्तिया निकाल ले इसमें चोटे-बड़ी सभी साइजी तो आप इसमें से छोटी बड़ी छाट सकते हैं आपको जिस भी साइज के पोर्ट लिबटन बनाने हैं आप उसके अकोडिंग ही छाट ले यह चोटी है यह लग निकाल दे कि बत्ती को कट कर दे देखें कपड़ा लेकर इसके अंदर इस परतार रख ले अगर आपको बड़े साइज के पोर्ट लिबटन बनाने हैं तो आप एक बजाए fiance दो वकटियों को एंखटा यूज कर सकते हैं जैसरे इस परकाल आप उनको एंखटा यूज कर ले इस तरीकसे पोर्टり के अस्थान पर कोटन भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन इसमें आपके छोटे-बड़े बन सकते हैं यह है रेडिमेट नाड़ा है इसमें से एक इंच या डेड़ इंच नापकर कट कर लें मैं डेड़ इंच ले रही हूँ इसी परकार कई पीसिज कट कर लेते हैं देखिए इसको इस परकार खोल कर इस परकार गोलाई में सेव दे और इसके अंदर रखकर पोटले बटन त्यार कर देते हैं इसी परकार आप रेडिमेट नाड़े के अस्थान पर घर का बना हुआ नाड़ा भी यूज कर सकते हैं यह पोटले बनाने का सबसे बैस्ट तरीका है मैं इसी तरीके से पोटले बटन बनाती हूँ अगर आपको मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लेज सबस्क्राइब एंड सेयर माई चैनल